कोलकाता के गर्ल्स स्कूल के प्रिंसिपल एक अमीर परिवार को चिट्ठी भेजते हैं। चिट्ठी में लिखा होता है कि आपकी बेटी का स्कूल रिकॉर्ड बहुत ही ख़राब है, न स्कूल आती है और ना ही अच्छे नंबर लाती है, कृपया आप अपनी बेटी की तरफ ध्यान दें। चिट्ठी पढ़ने के बाद गीतेंद्र नाथ अपनी बेटी को पास बुलाकर कहते हैं, फिल्म करियर के वजह से तुम्हारा स्कूल का रिकॉर्ड खराब हो रहा है। अगर तुम्हें पढ़ाई छोड़ देना है तो कोई बात नहीं। जिस फिल्म करियर के वजह से पढ़ाई पर ध्यान नहीं लग रहा है, उस करियर को आसमान तक लेकर जाना है तो पूरे हौसले के साथ मेहनत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। परिवार से अनुमति मिलने के बाद चौदह साल की sharmila tagore ने करियर की शुरुआत की और आज साठ साल के बाद भी नहीं रुकी। बेहतरीन एक्टिंग स्किल्स और मार्मिक खूबसूरती से सुपरहिट फिल्में देने वाली sharmila tagore की कहानी आज मैं अनामिका सुनाने वाली हूँ आपके अपने channel biography and real life stories पर। श्री रविंद्रनाथ टैगोर के करीबी रिश्तेदार रहे गीतेंद्रनाथ के घर शर्मिला का जन्म 8 दिसंबर 1944 को हुआ। टैगोर परिवार जितना साहित्य से जुड़ा है, उतना ही बिजनेस और फिल्म जगत से भी जुड़ा है। प्रसिद्ध अभिनेत्री देविका रानी टैगोर परिवार की ही एक हिस्सा रही हैं। शर्मिला से पहले उनकी बहन ऑन्ड्रिला ने उन्नीस सौ सत्तावन की फिल्म काबुलीवाला के साथ फिल्म जगत में प्रवेश किया, पर यही उनकी आखिरी फिल्म थी। आपको जानकर हैरानी होगी कि शर्मिला hindi फिल्मों में प्रवेश करने से पहले बंगाल की एक सफल अभिनेत्री थीं, पर उनके आपसी राय के अनुसार उन्हें हमेशा से एक डांसर बनना था। इसीलिए वो कहती हैं कि मैं एक एक्सीडेंटल Actress हूँ। उम्र के तेरह साल से उन्होंने बंगाली फिल्मों में काम करना शुरू किया था। कुछ फिल्मों में बाल कलाकार के रूप में काम किया, जहां उनका नाम कास्ट में नहीं दिखाया गया था। बतौर अभिनेत्री शर्मिला सत्यजीत रे साहब की film the world of Apu में एक सक्षम अवतार में दिखी। इस फिल्म के वजह से उन्हें दुनिया भर में पहचान मिली और hindi फिल्म जगत के लिए शर्मिला को कई सारे ऑफर्स भी आने लगे। बंगाली फिल्म में करियर बनाने के बाद शर्मिला की एंट्री शक्ति साहब की फिल्म कश्मीर की कली के साथ हुई। उन्नीस सौ चौंसठ में रिलीज़ हुई ये फिल्म उस साल की सुपरहिट फिल्मों में से एक थी। कश्मीर की कली फिल्म उनके जीवन की टर्निंग पॉइंट साबित हुई और देखते देखते sharmila tagore ये नाम बेशुमार एक्ट्रेसेस के सूची में शामिल हुआ। पर शर्मिला कहती हैं, मैं फिल्मों में ज़्यादा काम नहीं करना चाहती थी। कश्मीर की कली के बाद मुझे यहाँ रहना नहीं था, पर मैंने सोचा एक फिल्म और करूँगी, फिर फिल्म जगत से दूर हो जाऊँगी। पर चाह कर भी शर्मिला फिल्म जगत को छोड़ नहीं पाई और सौ से अधिक फिल्मों में काम करने वाली शर्मिला की साठ से ज़्यादा फिल्में सुपरहिट रही।
उनके ज़िंदगी में उन्नीस सौ सड़सठ का साल बहुत ही मुश्किल भरा रहा। An evening in Paris film से उनकी बुनियाद को चोट लगने लगी। बिकिनी शॉट देने के वजह से भारत भर में उनकी बहुत आलोचना हुई। लोगों ने यहाँ तक बोलना शुरू किया कि अब मशहूर क्रिकेटर नवाब मंसूर अली खान शर्मिला से शादी नहीं करेंगे। पर इन सारी बातों पर ध्यान न देते हुए नवाब साहब ने शर्मिला से उन्नीस सौ उनहत्तर में शादी कर ली। पर शादी से पहले औपचारिक रूप से उन्होंने मुस्लिम धर्म को अपना लिया और शर्मिला Ayesha Begum बन गई। पर क्योंकि वो अपने फैंस और परिवार से हमेशा जुड़ी थी, इसीलिए उन्होंने औपचारिक रूप से Ayesha Begum इस नाम का कहीं पर भी उपयोग नहीं किया। sharmila tagore एक ऐसी अभिनेत्री हैं जिन्होंने जीवन के हर पड़ाव पर कुछ नया किया है, चाहे वो पर्सनल जीवन में हो या फिल्म जगत में हो। उन्हें 1975 की मौसम और 2003 की in the forest again film के लिए दो नेशनल अवार्ड और aradhana के लिए Filmfare अवार्ड मिला है। सफ़र, अमर प्रेम, छोटी बहू, दाग, राजा रानी और आविष्कार ये वो फिल्में हैं जिनमें शर्मिला की जोड़ी rajesh khanna के साथ दर्शकों ने खूब पसंद की। aradhana की शूटिंग के वक्त सैफ अली खान तो उनके पेट में ही थे। धर्मेंद्र के साथ भी उन्होंने सात फिल्में की, जिनमें शामिल हैं देवर, अनुपमा, मेरे हमदम मेरे दोस्त, यकीन, चुपके चुपके, एक महल हो सपनों का, अमिताभ के साथ फरार और संजीव साहब के साथ मौसम में शर्मिला जी की एक्टिंग लाजवाब रही। आज शर्मिला जी अपने पारिवारिक माहौल में चैन की ज़िंदगी गुजार रही हैं। शर्मिला जी का जीवन अन्य अभिनेत्रियों के लिए एक उदाहरण है। शर्मिला जी जिस माहौल से गुजरी हैं, उस हर एक माहौल को उन्होंने अपने प्यार से अपनाया है। अमर प्रेम फिल्म में शर्मिला जी की एक्टिंग आज भी आंखों में आंसू लाती है। कला क्षेत्र में दिए अनमोल योगदान के लिए भारत सरकार ने 2013 में शर्मिला जी को पद्म भूषण से नवाजा। फिल्म क्षेत्र का ज्ञान और आदर्श को देखते हुए शर्मिला जी 2004 से 2011 तक सेंसर बोर्ड की चेयरपर्सन भी रही हैं। तो मैं थी आरजे अनामिका। मेरी कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमारे channel biography and real life stories को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।